गाईस क्या आपको इंचीज पता है? अप लिय। पॉछूँ हूं हमारी फरी फिर का फर्स्ट केरेक्टर कॉन सा था? तो आप में से बहुँत सारे बंदे बोलेंगे भाईं फ्री फिर का फ्रस्ट केरेक्टर एडम हैं लेकिन क्या होगा अगर मैं आप लोग उसे बोलों, फ्रीफर का फॉर्स केरक्टर एडम नहीं, बलकि कोई और सा करक्टर है, जिसके बारे में किसी को भी नहीं पता है, और उस केरक्टर को बहुत ही कम लोगों ने देखा होगा, तो गईस अगर आप लोग देखना हो, तो आ बहुत उचगा है, अभी हम लोग वीडियो को स्टार्ट करते है Fact No.6, तो guys मारे Free Fire के अंदर यह जो Training Ground है, यह आप लोगो याद होगा जब Free Fire में पहली बार Training Ground आया था तब वो ऐसा कुछ दिखता था, जितने भी नए प्लियर्स हैं वो लोग भी देख लो, जो पुराना Training Ground था वो कुछ ऐसा दिखता था, लेकिन guys असली जो Fact है वो यह नहीं है, बलकि इससे भी ज़्यादा खतरनाक Fact अभी में आपको बताने वाना तो guys हमारे जो पुराना वाला Training Ground था उसके अंदर एक ऐसा Feature था, जो कि Free Fire वालोगो अभी हर एक मोड के अंदर देना चाहिए और guys यह Feature है हमारा Chat System का, तो guys पुराना वाल जो Training Ground था उसके अंदर हम लोग खुछ से Message टाइप करके, अपने Anime से बात कर सकते थे मतलब कि guys अभी हम लोग Free Fire में किसी भी तरीके से अपने Anime से बात नहीं कर सकते लेकिन जो हमारा पुराना वाला Training Ground था, उसके अंदर हम लोग चैट का यूज करके, आपने सामने जो Anime है, उससे बात कर सकते थे अब पता नहीं यह जो पुराना Training Ground था, इसको Free Fire में रिमूव क्यों कर दिया, और यह चैट सिस्टम का इतना अच्छा फीचर था Free Fire में का, लेकिन पता नहीं कि इसको Free Fire में किसी और मोट के अंदर दिया ही नी, अब बात अगर यहाँ पर Training Ground की चले रही है, तो चलम आपको Training Ground की जो Players है न, वो लोग यहीं पर रहते थे, तो यह काफी अच्छा डिजाइन Free Fire में कर रहा था, लेकिन इस Training Ground को रिमूव करके आभी नयवाल Training Ground दे दिया है, जो कि आभी किसी को भी पसंद नहीं है, और यहाँ पर आप लोग जो वैपन चूस करने का सेक्शन है, वो भी देख सकते हो, यह कुछ ऐसा दिखता था, तो इस वीडियो को आप लोग अपने Free Fire में सभी दोस्ते से शेयर कर दो, और उने में दिखा हो, क्या मारो जो पुराना Training Ground था, वो कैसा दिखता था, Fact No.5, तो आज तक आप लोग ने Free Fire के अंदर बोखो सारे यूटूबर्स का ग अपने यूटूब चैनल पर एक मिलियन से जादा सब्सक्राइबर्स कर ली है, अब जरा बैक्ग्राउंड में आप लोग देखो, यह बंदा करता क्या है, अब यह तो बस शुरुआ थी, आप लोग देखो इखो इबंदा और क्या क्या कर सकता है, तो यहाँ पर यह जो व मैं यह चीज़ तो मैं पहली बार देख रहा हूँ, आशक मैंने तो Free Fire में कभी भी किसी बंदे को यह वाली वेंच चलाते में नहीं देखा, अब अगर आपको लग रहा है, इस बंदे का जादू यहीं पर कतम हो गया, तो अब लग यह वाला क्लिप देखो, भाई, यहाँ अब इक डाय में हमारी Free Fire में बहुत सारे केरेक्टर्स हैं, और आई दिन आपको कोई नया केरेक्टर Free Fire के अंदर देखने हों मिलता है, लेकिन क्या आपको यह चीज़ पता है, कि हमारी Free Fire का फॉस्ट केरेक्टर कौन सा था, अब यह बात सुनते हैं, आप में से बहुत सार का फॉस्ट केरेक्टर, तो गाइस यह जो स्क्रीन शोट है, वो 2017 का है, जब Free Fire एकदम नयनय लाँच हुआ था, गाइस के करेक्टर देखके, आप इसे बहुत सारे बंदों के मन में सवाल आ सकता है, क्या पता यह Adam ही हो, और इसका बस जो फेस है, वो थोड़ पहुत नहीं हुआ है, ना यहीं चीज़ को बताए, किस करेकटर का नाम क्या था, और इसकी अबिलिटी क्या थी, वैसे तो 99% चांसे यही है, इस करेक्टर की कोई अबिलिटी नहीं होगी, युकि उस टेम पे Free Fire में किसी भी करेक्टर करने कोई अबिलिटी नहीं होती थी, तो गा अब लोगो याद होगा, आज से लगभाग दो साल पहले, फ्रीफार के अंदर 10 रुपे वाले एरड्रॉप आते थे, और 29 रुपीज वाले एरड्रॉप आते थे, अब एरड्रॉप चाहें 10 रुपे का हो, या फिर 29 रुपे का हो, उसमें डाइमन्ड हमें 300 मिलते थे, अब या फिर 29 रुपीज वाला एरड्रॉप है, उससे भी फ्रीफार वाले डाइमन्ड कम कर दी है, पहले जहां हमें 29 रुपीज में 300 डाइमन्ड मिलते थे, उसमें से डाइमन्ड कम कर दो, आप लोग बता ना, कि आपको इससे स्कैप के बारे में पहले से पता था, और चलो अब हम लोग जादा टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, और मैं आपको बताता हूँ हमारे फैक्ट नमबर टू, सबसे ची बात यह है, ये केरेक्टर आपको कोईन में मिल जाएगा, और इस केरेक्टर का, अगर आप लोग सही से यूज करोगे, सही स्किल के साथ, तो गैस ओरियोन केरेक्टर अब लोग लेकर खेलोगे, तो आपको जो एपी का स्लोट होता है, उसकेंदर आप लोग 300 एपी रख सकते हो, इसके लावा जो ओरियोन की एक्टिव स्किल है, जिसका यूज करके आपकी 150 एपी चली जाएगी, और 3 सेकेंड के लिए आप लोग ओरियोन केरेक्टर की एबिलिटी, जितनी टाइम चाओ, उतनी टाइम यूज कर सकते हो, और सबसे अची बात ये है, इसके आपको कूल डाउन का वेट भी नहीं करना पड़ेगा, जैसे आप लोग किसी भी एनिमी को नॉक करोगे, उसके बाद में आप लोग ओरियोन की ज इसके बाद में आपको यूज कर सकते हो, बस एक चीज़ का आपको दिहान रखना है, और यून की जो एबिलिटी है, वो काफी जल्दी खतम होती है, तो इसको आपको सही टाइम पर यूज करना है, बाकी दियार मुझे आपने सब्सक्राइबर के गेम बले पर इतना भरोस इसके लावा है जो कालाहरी मैप है, उसके अंदर ये शराइन सराम की जगा है, जहां पर हमें कुछ ये ऐसे टेंबल्स देखने हो मिलते हैं, तो इस ये टेंबल्स हमारे इंडोनेशा के, और आप लोग देख सथो ये टेंबल्स हमारे फ्रीफर के शराइन से कितने अब गईस ये एकदम एकड़ी फ्रीफर की तरह तो नहीं है, लेकिन गईस जो असलियत में फ्रेक्टरीज होती है, वह आप लोग देख सकते कुछ ऐसे जबल्स हमारे फ्रीफर वाली फ्रेक्टरी की तरह है, तो गईस आप लोग बताना, आपको फ्रीफर के ये सारे प्ल